हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ किस तरीके से APN को रीसेट कर सकते हैं फ्रेंड्स। और मेरे पास है redmi note 7 और इस डिवाइस में आपको बताऊंगा किस तरीके से APN सेटिंग को रीसेट कर सकते हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में घंटी का ऑप्शन आए तो उसे भी क्लिक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको सेटिंग ढूंढना है। ये रहा मेरा सेटिंग। सेटिंग में जाने के बाद आपको mobile network and SIM card में आपको दिखेगा चौथे नंबर पे, तो इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन, आपका जो भी ऑपरेटर है उसका नाम होगा, उसके नीचे कुछ नंबर होंगे, उस पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है बहुत सारे ऑप्शंस। तो यहाँ पे कुछ कुछ जान लेते हैं जो इम्पोर्टेंट सेटिंग है। VoLTE हमेशा ऑन करके रखे, वाईफाई कॉलिंग हमेशा ऑन करके रखें। इन सबसे आपका कॉलिंग स्पीड काफ़ी इम्प्रूवमेंट होगा, यानी कि क्वालिटी में। और मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक करेंगे तो आपको नेटवर्क वाला ऑटोमेटिकली डिफ़ॉल्ट सर्च का ऑप्शन दिखेगा, लेकिन इससे हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें जाना है एक्सेस नेम पॉइंट पे। और यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पे आपको रिसर्च रीसेट टू डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ से रीसेट कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो गाइस इसी तरीके से आप अपने फ़ोन का APN सेटिंग को रीसेट कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार and good bye, take care.